नमस्कार, आप देख रहे हैं जनता समाचार, जनता के लिए जनता की आवाज। आइए नजर डालते हैं शहर और देश प्रदेश की कुछ खास खबरों पर। पुलवामा आतंकी हमले के मामले में राष्ट्रीय जांच एजेंसी ने 13,500 पन्नों की चार्जशीट दाखिल की है। इस चार्जशीट में जैश सरगना मसूद अजहर समेत कई पाकिस्तानी आतंकवादियों का नाम है। एनआईए ने जैश ए मोहम्मद प्रमुख अजहर और उसके संबंधियों समेत 19 लोगों को नामजद किया है। आरोप पत्र में मारे गए और गिरफ्तार किए गए सात आठ आतंकवादियों और चार भगोड़ों का भी नाम शामिल है।
राष्ट्रीय जाँच एजेंसी ने पुलवामा आतंकी अटैक केस में चार्जशीट दायर कर दी है। चार्जशीट में एनआईए ने 19 आरोपी बनाए हैं। इनमें जैश ए मोहम्मद का सरगना मौलाना मसूद अजहर भी शामिल है, जबकि हमले को अंजाम देने वाला आत्मघाती आतंकी आदिल डार धमाके में ही मारा गया था। जम्मू कश्मीर के पुलवामा में 14 फरवरी 2019 को सीआरपीएफ के काफिले पर आतंकी हमला किया गया था। एक आत्मघाती हमलावर ने विस्फोटक से भरी कार सीआरपीएफ के काफिले से टकरा दी थी। इस धमाके में 40 जवान शहीद हो गए थे। एनआईए तब से ही इस मामले की जाँच कर रही थी। अब एनआईए ने 13,500 पन्नों की चार्जशीट दायर की है।
पिता साइकिल नहीं दिला सके तो आठवीं के छात्र ने खुद बना ली स्कूटर जैसी दिखती साइकिल। साइकिल चलाने के जुनून में आठवीं कक्षा के छात्र ने वो कारनामा दिखाया जिसे करने की शायद कोई सोच भी नहीं सकता।
पंजाब के लुधियाना जिले के गाँव लखोवाल निवासी हरमनजोत को साइकिल चाहिए थी, लेकिन उसके पिता कोरोना महामारी फैलने के चलते उसे नई साइकिल खरीद कर नहीं दे सके, इसलिए उसने पिता की मदद से खुद ही घर पर साइकिल बना ली, जो एक स्कूटर जैसे दिखती है। साइकिल आगे से स्कूटर जैसी है और उसे पैडल मारकर चलाया जा सकता है। हरमनजोत ने बताया कि उसने यह साइकिल खुद बनाई है और इसे देखकर सभी हैरान रह जाते हैं, लेकिन मुझे इसे चलाने में बहुत मजा आता है।
Supreme court chief justice of India S A Bobde के खिलाफ ट्वीट्स को लेकर प्रशांत भूषण अवमानना केस में सुनवाई हुई। वकील प्रशांत भूषण के खिलाफ अवमानना मामले में सजा पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई पूरी हो गई है।
अटॉर्नी जनरल के के वेणुगोपाल ने सुप्रीम कोर्ट से कहा है कि भूषण को चेतावनी देकर छोड़ देना चाहिए। इस पर जज ने कहा कि लेकिन भूषण का जवाब पहले से भी ज़्यादा अपमानजनक है।
Chief justice of India S A Bobde के खिलाफ ट्वीट्स को लेकर प्रशांत भूषण अवमानना केस में सुनवाई हुई। प्रशांत भूषण इस केस में अवमानना के दोषी ठहराए गए हैं। भूषण ने माफ़ी मांगने को लेकर लिखित में एक बयान जमा किया है और अपने ट्वीट की मंशा सही बताई। अब सुप्रीम कोर्ट को तय करना है कि इसे स्वीकार किया जा सकता है या नहीं।
कोरोना वायरस संकट काल के बीच जिस वक्त लोगों के सामने रोज़गार की दिक्कतें हैं, ऐसे समय में पेट्रोल के दाम लगातार छठे दिन बढ़े हैं। कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने भी अब इस मसले पर मोदी सरकार पर निशाना साधा है।
मंगलवार को राहुल गांधी ने ट्वीट कर लिखा कि महँगा पेट्रोल और बढ़ते दाम, जनता को लूटे सरकार खुलेआम। राहुल की ओर से लगातार दाम बढ़ोतरी के मसले पर सरकार को घेरा जा रहा है। अगर पिछले एक हफ़्ते के रिकॉर्ड को देखें तो हर रोज पेट्रोल के दाम में कुछ न कुछ बढ़ोतरी की गई है। वहीं पिछले दस दिनों में नौ बार पेट्रोल के दाम बढ़ाए गए।
महाराष्ट्र के रायगढ़ में सोमवार को एक पाँच मंजिला इमारत ढह गई थी। सोमवार से ही इस इमारत के नीचे दबे लोगों को बाहर निकालने का काम जारी है। ताज़ा जानकारी के अनुसार एनडीआरएफ की टीम ने मलबे में पिछले 20 घंटे से फंसे चार साल के बच्चे को सुरक्षित बाहर निकाल लिया है। वहीं कई लोग अभी भी मलबे में फंसे हुए हैं।
गौरतलब है कि सोमवार करीब शाम सात बजे यह इमारत गिरी थी। बताया जा रहा है कि हादसे में करीब 18 लोग बुरी तरह से घायल हैं। स्थानीय पुलिस के मुताबिक यह इमारत लगभग 10 साल पुरानी थी और मलबे में अभी कई लोगों के फंसे होने की आशंका है। हालाँकि मलबे में अभी कुल कितने लोग फंसे हुए हैं, इसकी सटीक जानकारी नहीं मिली है।
यूपी में बढ़ रहे अपराधों को लेकर बसपा मुखिया मायावती ने प्रदेश सरकार पर निशाना साधा है। उन्होंने कहा कि राज्य में कानून व्यवस्था की हालत बदहाल है। इसके अलावा मायावती ने बलिया में पत्रकार की हत्या का भी ज़िक्र किया।
बहुजन समाज पार्टी की अध्यक्ष मायावती ने मंगलवार को कहा कि उत्तर प्रदेश में अपराध की घटनाएँ थमने का नाम नहीं ले रही हैं और अब तो लोकतंत्र का चौथा स्तंभ माने जाने वाले मीडिया जगत के लोग भी यहाँ आए दिन हत्या और जुर्म के शिकार हो रहे हैं। उन्होंने कहा कि आजमगढ़ मंडल में हुई पत्रकार की हत्या इसका ताज़ा उदाहरण है। बसपा प्रमुख ने कहा कि राज्य में सरकार की बदहाली का हाल यह है कि बात बात पर रासुका, देशद्रोह और अन्य अति संगीन धाराओं के इस्तेमाल के बावजूद भी यहाँ अपराध कम होने का नाम नहीं ले रहे हैं।
ताजनगरी आगरा पर्यटकों के स्वागत के लिए तैयार है। एएसआई ने कोरोना काल में स्मारकों को खोलने के लिए स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर के साथ साथ एक दिन में पर्यटकों की अधिकतम संख्या तय की है।
आगरा में ताजमहल और आगरा किले को छोड़कर सभी स्मारक एक सितंबर से खुलेंगे। स्मारक खुलने के बाद सबसे बड़ा बदलाव ये होगा कि उनमें एक दिन में निश्चित संख्या में ही पर्यटकों को प्रवेश दिया जाएगा। एएसआई ने कोरोना काल में स्मारकों को खोलने के लिए स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर के साथ साथ एक दिन में पर्यटकों की अधिकतम संख्या तय की है।
6 सितंबर को विधानसभा चुनाव को लेकर नीतीश कुमार की पहली चुनावी रैली होगी। इससे पहले 7 अगस्त को जनता दल यूनाइटेड की वर्चुअल रैली होने वाली थी, लेकिन राज्य में कोरोना महामारी के बढ़ते मामले को देखते हुए रैली को रद्द कर दिया गया था।
आगामी बिहार विधानसभा चुनाव को लेकर जनता दल यूनाइटेड की पहली चुनावी वर्चुअल रैली 6 सितंबर को होने वाली है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की ये चुनावी virtual rally Janata Dal United live नाम के एक ऐप के ज़रिए होगी। इससे पहले 7 अगस्त को जनता दल यूनाइटेड की वर्चुअल रैली होने वाली थी, लेकिन राज्य में कोरोना महामारी के बढ़ते मामले को देखते हुए उस वक्त नीतीश कुमार की इस रैली को रद्द कर दिया गया था। बिहार विधानसभा चुनाव में वर्चुअल रैली करने के लिए जनता दल यूनाइटेड ने अपना यह ऐप बनाया है। पार्टी के नेताओं के मुताबिक 2 सितंबर को नीतीश कुमार जनता दल यूनाइटेड लाइव नाम के इस ऐप का उद्घाटन करेंगे।
स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा कि सरकार की ओर से स्कूल और कॉलेज खोलने को लेकर कोई निर्देश नहीं है। स्वास्थ्य मंत्रालय के सचिव राजेश भूषण ने कहा कि अनलॉक को लेकर गृह मंत्रालय की ओर से जारी गाइडलाइंस में स्कूल और कॉलेज के खोलने से संबंधित कोई निर्देश नहीं है।
एक सितंबर से देश में अनलॉक फोर की शुरुआत हो रही है। ऐसे में सबकी नज़र स्कूल और कॉलेज खोलने को लेकर सरकार के फैसले पर है। गृह मंत्रालय की ओर से जारी होने वाली गाइडलाइंस से पहले स्वास्थ्य मंत्रालय ने मंगलवार को साफ़ कर दिया है कि सरकार की ओर से स्कूल और कॉलेज खोलने को लेकर कोई निर्देश नहीं है। राजेश भूषण ने कहा कि देश में जो भी गतिविधियाँ खोली जा रही हैं, उसके लिए स्वास्थ्य मंत्रालय एसओपी जारी करती है। जब भी स्कूल और कॉलेज को खोलने का निर्णय होगा तो वो एसओपी प्रभाव में आएगा और उसको लागू किया जाना होगा।
राजधानी दिल्ली से एक ऐसी खबर आ रही है जो आपके रोंगटे खड़े कर देगी। पूर्वी दिल्ली के त्रिलोकपुरी इलाके में एक महिला का पति उसे लोहे की जंजीरों में बाँध कर रखता था। वह उसे मारता पीटता था और उसे टॉयलेट तक जाने नहीं देता था।
बत्तीस वर्षीय महिला की शादी के 11 साल बीत चुके हैं और उसके तीन बच्चे भी हैं। बताया जा रहा है कि पति की इस प्रताड़ना से महिला की मानसिक स्थिति भी बिगड़ गई है। दिल्ली महिला आयोग की टीम ने महिला को बचाकर उसे इलाज के लिए भेज दिया और पति पर एफआईआर दर्ज कराई जा रही है। दिल्ली महिला आयोग की अध्यक्ष स्वाति मालीवाल ने जानकारी दी कि उनकी टीम को पता चला कि एक महिला को उसका पति चेन से बाँध कर रखता है और उसके साथ मारपीट करता है। जाँच टीम की कार्रवाई में महिला अपने घर के बरामदे में एक चेन से बंधी हुई पाई गई। उसके कपड़े बिल्कुल फटे हुए थे। महिला को जहाँ बाँध कर रखा गया था, वहाँ पंखे तक की कोई व्यवस्था नहीं थी। पूरी जगह बदबू से भरी हुई थी।
इसी के साथ ही फ़िलहाल इस बुलेटिन में सिर्फ़ इतना ही। बने रहिए जनता समाचार के साथ।
आप देख रहे हैं जनता के लिए जनता की आवाज़, जनता समाचार। अन्य खबरों के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें।